परम सत्कार्योग सासंग जी रस्ना पवितर करिये ते आखिये तांसीरी साथगुरू गुबेन सिंग जी तांसीरी साथगुरू जगजी सिंग जी तांसीरी साथगुरू उदे सिंग जी सासंग जी आप सबनू आजव साखी दे परब्धियां लाख लाख वदाईया होन सासंग जी आज जसी गुरु गुबेंसिंग जी दी साखियां दा अनांद मानागे ब्रामन जाती दी आपने करम तरम वीच द्रिडता पर्खन वास्ते गुरु जी ने दूर दूर तक ब्रामनानू सद्धे पत्तर पेज़ के एक वड़ा ब्राम पोज किता आप जी ने एक पासे महा प्रशादा लंगर त्यार करवाया अते दुझे पासे वैशनू पोजन ज़़ पोजन त्यार हो गए तस आप गुरु जी ने ब्रामना दे समागम वीच उच्ची अवाजना लाख्या इक पासे महा प्रशादा लंगर त्यार है ते दुझे पासे वैशनू खीर पूडा आद त्यार है जेडे ब्रामन महा प्रशाद लंगर वीच प्रशाद चकनगे और ननू पांज-पांज मोराद दचना मिले गिया अते जेडे खीर पूडा वैशनू चकनगे और ननू एक-एक मोर दचना मिले गी दुझे पासे खुले हन जिस पासे किसी दीवी रुची होवे जाके प्रशाद चाकलवे गुरु साहिब जिदे इस संभोधन नाल बहुत सारे ब्रामन महा प्रशाद वाले लंगर वीच प्रशाद चकन चले जाना ही मुनासिव समझया ते केवल इकी ब्रामनी वैशनू पोजन वाले पासे प्रशाद चकन गये जद ब्रामन प्रशाद चाक चुके ता गुरु साहिब ने महा प्रशाद दा लंगर चकन वाले आनू इक-एक मोर दचना देती अते नालियों ननू ताड़ना किती कि तुसी आचरन हीन हो जीना ने तान दा लोब कारके आपने तरम दे नेम दी प्रवा नहीं किती इस कारके तुसी आपने ब्रामन पुणे दा मान नहीं कार सकदे महा प्रशाद चकना केवल छत्रियां शस्तर तारियां दा करम है जीना दा वास्ता सदा ही जंगा जुद्धा नाल रहन्दा है पांज मोरा दचना देखे, ओनना दी प्रसंसा कारके, आख्या की तुसी तान हो, जेडे अपना तरम करम दे नेम वीच पक्के हो, तुसी ग्रियस्ती लोकानू उपदेश देखे, ओनना दा जीवन सुदार सक दे हो, फिसाद गुर्जी ने सिखानू आख्या की ए ब्राह्मन जेडे अपने तरम दे नेम वीच पक्के हन, एसन मान गरन दे योग हन, इस तरह गुरुजी तो कुछ विद्वान ब्राह्मना ने आपनी प्रसंसा ते मान वडियाई सुनके गुरुजी नू आख्या की गुरुजी जेकर आप देवी सीद कार लवो, ता फिर जंगा जुदा वीच सदा ही वेरियां उत्ते तो हड़ी जित्थोया गरेगी, तो हड़े अगे कोई भी वेरी आड़ नहीं सकेगा, जद गुरुजी ने पुछया कि आजकल कोई ऐसा पंड़त है, जड़ा देवी सीद कार सकदा ता पंड़ता ने दस्या कि गुरुजी एक पंड़त केसो दाश काशी वीच रहनदा है, वेद मंत्रा वीच बहुत इसे आना है, उसनु सादलवो, ओ देवी सीद कार देवेगा, जद ब्राम पोजन चाके पंड़ता आपो अपने करानु चले गए, ता ओना वीचो किसे प पाशी वीच केसो पंड़ितनु जादस्या कि शीरी गुरु गुबेन सेंग जी जो इस समी अनन्द पूर रहन देहन, ओ देश वीचो जालम ती जुलम नू दूर करना जान देहन, इसका मवस्तियों ननू देवी शक्ति दी लोड है, ओ किसे ऐसे विद्वान पंड़ित द तो बाते तान प्राप्ती वास्ते पंड़त केशो दास गुरु जी पास अनन्दपूर आगया, गुरु साहिब जी नाल सारी गालवात कारके केशो दास ने हवन करन वास्ते बहुत सारी समगरी क्यो आद मंगवाके, नेना देवी दे टिल्ले उट्ते हवन कुंडर चक, व दिन प्रती पंड़त वेद मंतर पढ़दा ते कुंड वीच अहुतिया पाउंदा रहा, पर कोई देवी प्रगटी ना होई, ता एक दिन अमरत वेले, गुरु जी ने सारी समगरी कठी कारके अगन कुंड वीच पादेती, इस आगनिया बढ़िया उचिया लाटा निकलिय दूर दूर तक लोका निवेखिया, एक कौतक राज के गुरु जी ने सीरी साहिब म्यान चो काड़ के उच्ची कारके हाथ वीच फाड लई, अते वेखण वाले नुक्या की आदेवी शक्ति प्रगट होई है, जिस दे जोर्नाल असानी जुलम ते जालम दा नाश करना है, जिस दे हाथ वीच होवे, ओ ही शक्तिवान होंदा है, इस वास्ते साड़ी शक्ति देवी है, जिसनों असानी प्रगट करना से, इकतालिवी वार्दी पहली बॉड़ी वीच पाई गुर्दास जी ने लिख्या है, गुर्द सीमर मनाई कालका खंडे की वेला, पीवो पाहल खंडे तार होई जनम सुहिला, अर्थाद गुरु जी ने खंडे की वेला, यानि खंडे ना अमरेच कौन समय कालका ना आराधन किता, अते आपने सिखान उबचन किता, कि खंडे दी तार वाला, खंडे नाल त्या सी देवी न कौतक समापत कारके गुरुजी ने दिवान नानिचंद नू आग्या कारके देशा प्रदेशा वीच सारे सिखानू हुकम नामे पेजगे विसाखी दे मेले उट्टे पॉंचन दी पक्की कार देटी मेले वीच जे डेड़ दो मही नेरा समा बाकी सी इस वास्ते स सबनू हुकम नामे समिसिर ठीक पहुंच गए बहुत गिंटी वीच संगता अवसाखी तो पहला ही अननदपूर साहिब पहुंच गिया सब दे डेरे वाकवाक इलाके दे नियत तमुआ वीच लगवाए गे स्वीरे शाम दे दिवान सजदे जिस वीच हजारा दे गिंटी वीच सिख माई पाई हाजर हुंदे एन्नो खुशिया परे वातावन वीच गुरुजी ने दिवान नांचन नू उकम किता कि संगता नी प्रसंतले खीर पूरे पूरे आदग्दा एक बहुत वड़ा पंडारा त्यार करो अत्ये सब संगता नू सनमान नाल चका के त्रिप वाके सब संगता नू पंगता वीच बिठाल के लंगर चकाया उपरंत जद पंडत केशो दास नू इस पंडारे रा पता लगा था उसनी गुरुजी पासान के अपना बहुत गुसा प्रगट किता कि तुसा मेंनू क्यों नहीं सद्या ताद गुरुजी ने केशो दासनू समोधन कारके तीन सवईये उचारन किते ओना दा अर्थ है जो कुछ परमात्माने लेक लिख्या होवे ओही पाइदा है तुसी पंडे जी गुसा दूर करो इस वर मेरा कोई कसूर नहीं है मेंनू तो अड़ी आदी भुल गे सी क्रोध ना करो कपडे ते लेफ तलाई आज जी पेश देांगा एगाल तुसी पक्की समझ लो खत्रीटा सारे तौडे बनाए होए हन इन्न उत्ते किर्पा द्रिष्टी रखो असा इन्न दी किर्पानाल जुद जीतते हन इन्न दी किर्पानाल पोजन पंडारे चल दे हन इन्न दी किर्पानाल सारे पाप मिट जान दे हन इन्न दी किर्पानाल कार परे होए हन इनना दी किर्पानाल ही शस्त्र विद्या प्रापत किती है इनना दी किर्पानाल सारे वैरी नास होए हन इनना दी किर्पानाल ही असी सजे होए हा नेटा मेरे वर गे क्रोडा ग्रीप पए फिर दे हन इनना दी सेवा करनी ही सानू पौंदी है होर किसे दी सेवा करनी सा नू चंगी नहीं लगदी इननू दान देना ही चंगा है अते होर किसे नू दान देना चंगा नहीं लगदा इननू दित्ता होया ही अग्ये जाके फली पूत हुंदा है अते संसारिच सोबा मिल दी है होर दित्ता होया सब फिका है मेरा तान मान तान अते सेर ताकवी सब एना दाई है गुरुजी राये उत्तर सुनके केशो दास गुसे नाल जाल बाल के कोला हो गया अते क्रीच दा हो या उठके कार्नु चल्या गया इस पर थाए गुरुजी लिख देहन चट पटाई चित में जरेयो तरिन जयो क्रूधत होए खोज रोज के हेत लग दयो मिसर जू रोए अर्था दे उत्तर सुनके अंदर यंदर क्रोध नाल साड के कोला हो गया रोजी खोई जान कारके मिशर जी रोपए यानि पंडित केशो दास जी रोपए सम्मद स्तारा सोच पुंजा दीवे साखिरा दिहाडा आ गया संगता आप जी दे दर्शन पर्शन वास्ते आपो आपनिया पेटा लेके हाजरिया पार चुकिया सन अते किर्तनी जथा किर्तन दी समाप्ती करके पोगपा चुका सी गुरु साहिब जी शक्ती रुपी तलवार दी तारनाल आपनी सिखा वीच भीर रास परंदी सोची समझी वियोंत अनुसार आपने आसन उत्तो उठके स्टेज उत्ते चुप जाप खड़े होगे सिखा ने दुरोई दिवान वीच बैठे हाथ जोड के नमस्कारा कितिया तक कही जेडे पिछे दूर बैठे सन ओनाने बड़ी शर्दाना लुटके आप जी रे दिदारे किते रे नमस्कारा कितिया हुन सिख संगता आप जी रे बचन सुननन वास्ते उतावलिया हो रिया सन कि चोजी मेरे गोविदा चोजी अनुसार चोजी साथगुर्जी ने अपनी किरपान म्यान विच्च तूके ए किरपानों सी जड़ी नैना देवी तो प्रगट होई सी किरपान म्यान विच्च तूखे आपने शीष तो उच्ची कार लेई ते गर्ज के बोले सानु इस वेलेक सिख दे शीष दी लोड है जिसने पेट देना हुवे ओ अग्गे आ जावे इस गर्जवे बचन दे सुन दे सार ही सब दे हिर्दे काम गे ते डर पोक विचारे ता उठके चले जान दी गालवी सोचन लाग पे जद तीन वार साथ गुर्ज ने ही मांग दो राईता दिवान विचे उठके एक पाई दया राम जी पाई पार दी कुल विचों डल्ला नि जद फिर एक होर सिख दे सिर्दी लोड है ता फिर पाई तरम दास जी पेंड बजट वाड़ा जिला सहारन पूर्दे जाट उठके हाजर होए इस नूवी गुरु जी तंबु वीच लैगे तीसरी वाज जद फिर बार आणके एक होर सिर्दी मांग किती ता पाई मोहकम द पाई साहिब जन जी पिंड नंगल शहीदा जीला पूर जीला हुश्यारपूर दे नाई अति पंजवी वार पाई हिमत माल जी संगत पूरा राजपटे आला दे चियोर हाजिर होगे कुछ समय प्रजन्द गुरु जी इना पंजानु तंबु तो बाहर लैके आये ता इनन ने नवे पुशाक्यते शस्तर सजाए होई सन साबसीक संगता इनना नू वेखे हरान रह गिया साध्गूर जी इनना पंजानु अपने ना स्टेज उत्ते खड़े कारके संगता नू दस्या कि ए पांज मेरे प्यारे हन जीना ने मेनू आपना आप ही दे दिता है उपरंत अमरीत दाते साध्गूर जी लोहे दे बाटे वीच जालते पता से पाके उसे वीच सजी हादनल खंडा फेर दे रहे याते मू तो जजी सहेब जाप साहेब स्वईये आद पांज बाणियाना पाठ कर दे रहे पाठ दिस मापती उपरंत गुरु जी ने ना पंजा प्यारयानू वारी वारी इक ही कार के अमरीत दे पांज चूले छकाए पांज अक्खा उते छिट्टे मारे अते पांज केसा वीच पाए हार एक चूले दे नाल आप वैगूर जी का खालसा वैगूर जी की फत्य बुल अमरीत दी मर्यादा पूरी कार के फिर गुरु जी ने संगत प्रती क्या कि आज तो एनना दे नाम सिंग हन जैसा कि पाई दया सिंग, पाई तरम सिंग, पाई हिम्मत सिंग, पाई साहिब सिंग, अती पाई मोकम सिंग जी अग्गे तो वी गुरु जी ने क्या अमरीत तार सिख दा नाम सिंग ही होवेगा उपरंद गुरु जी ने पांच प्यारें नो सम्भोधन कारके गया अमरित तारी सिंग नो पांच ककार, केस कंगा क्रिपान, कडा अतिक शेरातारंदी रहत रखनी बहुत जरूरी है इनना तो बीना पतित समझा जाएगा सादगुर जी ने सब संक्ता प्रती फुर्माया कि जेडा साड़ा सिख कुरैता दो बच्चेगा अति रहता दा तारनी होवेगा ओ खालसा है ऐसे खालसे विच मेरा अपना निवास होवेगा ति उसनों तुसा मेरा रूप ही जानना जैसा की सरव लोक ग्रंत विचा उचारन किता है खालसा मेरो रूप है खास खालसी में हों करो निवास खालसा मेरो मुख है अंगा खालसा के हों बस्त सद संगा खालसा अकाल पूरक की फौच प्रग्टे हो खालसा प्रमातम की मौच जब लग खालसा रहे नियारा तब लग तेच दियूम है सारा इस तरह आप जीने खालसे दी मान वड़े आई वीच बहुत चोपईया ते दोरे उचारन किते जो सरब लो ग्रंत वीच विद्यमान हान सारे याक लिए तान सीरी साथ गुरू गुबिन सिंग जी तान सीरी साथ गुरू जग जी सिंग जी साड़ी उना दी चरनाती अनीका वा डंडो बंदना है